namaste dosto तो आइए gvaar ke fali ki sabji bnaate hain। ये बहुत ही healthy और tasty भी होती है। मैं इसके साथ आलू भी ऐड करूँगी, क्योंकि आलू डालने से सब्ज़ी और tasty लगती है। नहीं, सबको पसंद आती है। तो देखिए, मैंने gvaar ke fali को छोटा छोटा तोड़ लिया है और इसको पानी में भिगा दिया है। अब हम इसे कुकर में डालेंगे और आलू को भी छोटा छोटा काट लिया। मैंने एक आलू लिया है, एक बड़ा आलू। तो आप भी एक बड़ा आलू ही लीजिए, उसको छोटा छोटा काट लीजिए। मैंने इन फलियों को पहले से ही धो के रखा था, तो मैंने इन्हें कुकर में डाल दिया। अब मैं इनके बीच में आलू डाल दूँगी। अब इसमें क्योंकि ये अपने आप तो पकेगी नहीं, इसमें हमें पानी भी डालना होगा और नमक भी डालना होगा। तो आइए अपने स्वाद के अनुसार आप नमक डालिए। मैं यहाँ पे डेढ़ चम्मच नमक डालूँगी, आप अपने स्वाद अनुसार इसमें नमक ऐड करिएगा, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे डेढ़ चम्मच नमक डाल दिया। अब मैं इसको बंद कर दूँगी। इसमें आपको पानी नहीं डालना है, क्योंकि ये नमक से ही से आँच पे पक जाएगा। ये कोशिश करिएगा कि सीटी ना लगने पाए, वो थोड़ा सा सूं सूं करेगा उतने पे ही निकाल दीजिएगा। ये देखिए मैंने निकाल लिया है। ये उबलने के बाद कुछ ऐसी दिखेगी आलू और gvaar ke fali। आइए तो अब इसे चटपटी सब्जी bnaate hain कढ़ाई में। तो मैंने कढ़ाई गरम कर ली है। पहले मैंने इसे तेज़ आंच पे रखा था, फिर मैंने इसे सिम आंच पे कर दिया। अब मैं इसमें डेढ़ चम्मच सरसों का तेल डाल दूँगी। ये मैंने एक मिर्च और चार से पाँच लहसुन की कलियाँ काट के रखी हैं। मैं इनमें से नमक, हल्दी, मिर्च और धनिया का इस्तेमाल करने वाली हूँ। धनिया पाउडर, ना कि धनिया पत्ती। तो देखिए ये तेल गरम हो गया है। अब मैं इसमें एक चम्मच जीरा डाल दूँगी। जीरा हल्का सा फूटने लगा। अब मैं इसमें कटी हुई लहसुन की कलियाँ जो मैंने काट के रखी थी पाँच से छः, वो डाल दी। एक से दो मिर्च कटा हुआ आप इसमें डाल दीजिए और हल्का सा इसे पकने दीजिए। जब हल्का सा पक जाएगी तो आप इसे चमचे से चलाइए। देखिए इसका कलर बदल गया और ये थोड़े से भुन से गए हैं। अब इसमें सारी सब्जियां डाल दीजिए। आपने जो gvaar ke fali और आलू साथ में उबाल के रखा था वो पूरा इसमें डाल दीजिए और इसको चला दीजिए अच्छे से, ताकि एक दूसरे में मिल जाए। अब आप इसको, आपको इसको क्रिस्पी बनाना है, ठीक है। तो इसको ढकना नहीं है, इसमें आपको, आपको खुले में ही पकाना है इसको। तो आप एक चम्मच नमक, एक चम्मच हल्दी, आधा चम्मच मिर्च और एक चम्मच धनिया पाउडर डाल दीजिए। और थोड़ा सा गरम मसाला, अगर आप गरम मसाला खाना पसंद करते हैं सब्जी में तो एक आधा चम्मच गरम मसाला आप डाल दीजिए। उसके बाद आप इसको अच्छे से चला दीजिए। आपको इसे कॉन्टिन्यूसली चलाना है थोड़ी थोड़ी देर पे। आप सिम आँच पे ही सब्ज़ी चलाते रहिए और सब्ज़ी तैयार हो जाएगी। आप देख रहे हैं कि सब्ज़ी पक चुकी है पूरी तरीके से। ठीक है, मैंने सिम आँच पे ही रखा है। अभी सब्ज़ी पूरी तरीके से रेडी है। आप सर्व करिए, खाइए और कमेंट बॉक्स में रिव्यू ज़रूर दीजिएगा। Thank you so much.